बच्चो आज हम एक एक्टिविटी करेंगे और कॉटन से स्नोमेन बनाना सिखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज की एक्टिविटी सबसे पहले हमें थोड़ी सी कॉटन लेनी है और इस कॉटन को अपने दोनों हाथों की हतेलियों के बीच में इस तरह से घुमाना है बच्चो यह कॉटन बॉल्स रेडी है हमें इस तरह से दो कॉटन बॉल्स बनानी है एक छोटी और एक बड़ी अब हमें एक ड्वाइंग शीट लेंगे मैंने यहाँ पर ब्लू कलर के शीट लेए आप वाइट भी ले सकते हैं अब हमें इस शीट पर इन कॉटन बॉल्स को पेस करना है छोटी वाली को उपर और बड़ी वाली कॉटन बॉल को उसके नीचे अब हम स्नो मैन का फेस बनाएंगे उसके लिए यहाँ पर मैंने ब्लाक कलर की बिंदी ली है इसको हम यहाँ पर पेस कर देंगे और स्नो मैन की नोस के लिए मैंने यह एक रेट कलर की बिंदी ली है इसे हम यहाँ पर पेस कर देंगे मैंने कुछ बिंदियों को यहाँ पर भी लगा दिया है स्नो मैन का स्काफ बनाएंगे उसके लिए हमें एक रेट पेपर की स्ट्रिप लेनी है और इसे यहाँ पर पेस्ट करना है यह स्ट्रिप लंबी है क्योंकि इसे आपको यहाँ से होल्ड करना है और अब आप इसे फे और आप भी इसे जरूर बनाएंगे